अस्सलाम वालेकुम। नाइन्थ क्लास नेक्स्ट हमारा टॉपिक है mass energy equation. Mass energy equation जो थी नाइनटीन ज़ीरो फाइव में आइंस्टाइन ने दी थी, ठीक है। बहुत बड़ा ये टॉपिक है फ़िज़िक्स का, ठीक है, लेकिन हम इसको सिर्फ छोटे से बेसिक लेवल पे डिस्कस कर रहे हैं। तो उसके अकॉर्डिंग इक्वेशन हमें क्या बताती है कि किसी भी बॉडी के मैस में जो कमी है वो हमें क्या करती है, provides a lot of energy. क्या इसकी स्टेटमेंट है? A loss in the mass of the body provides a lot of energy, ठीक है। अब इसको हम किस तरह से समझते हैं, सबसे पहले तो हम इसकी इक्वेशन देखते हैं। इक्वेशन आपको नज़र आ रही होगी E equals to M C square. E is for energy, M mass और सी क्या है, स्पीड ऑफ लाइट, यानी रोशनी की स्पीड, जिसकी वैल्यू कितनी है, three ten S to power eight. ये बहुत बड़ा नंबर बनता है, ठीक है, आप देख सकते हो। तो three ten S to power eight पहले ही बहुत बड़ा नंबर है, फिर हम उसका स्क्वायर ले रहे हैं, ठीक है। तो आप सोच सकते हो कि फिर ये मैस बेशक छोटा भी हो तो हमें इससे एनर्जी तो बहुत ज़्यादा मिल जाएगी due to this C square, ठीक है, क्योंकि एक बहुत बड़े नंबर के साथ वो मल्टीप्लाई हो रहा है, ठीक है। तो loss in the mass of the body provides a lot of energy, ठीक है। अब इससे हमें पता चलता है कि जो ये जो मैटर है क्या है, बहुत कंसनट्रेटेड फॉर्म है किसकी, एनर्जी की, ठीक है। यानी बहुत थोड़ी सी क्वांटिटी भी हम अगर मैटर की लें तो उससे क्या है, हमें बहुत ज़्यादा अमाउंट में एनर्जी मिल सकती है। जो हमारे न्यूक्लियर, अ, होते हैं पावर प्लांट्स, ठीक है, इनमें न्यूक्लियर रिएक्शंस हो रहे होते हैं, जो कि हमने पीछे न्यूक्लियर रिएक्शन जो फिशन और फ्यूजन के थे उनमें डिस्कस भी किया था कि किस तरह से यूरेनियम है वो स्प्लिट होकर छोटे न्यूक्लियाई में कन्वर्ट होता है, साथ में हमें एनर्जी मिलती है। इसी तरह सन पे फ्यूजन रिएक्शन हो रहा है, हाइड्रोजन के आइसोटोप्स मिलकर हीलियम बना रहे हैं, वहाँ पे हमें साथ में एनर्जी मिलती है। तो ये जो सारे रिएक्शन हैं इनमें ये मैस एनर्जी इक्वेशन इन्वॉल्व होती है, ठीक है। सन जो है, अ, उससे बहुत ज़्यादा एनर्जी मिलती है, थोड़ी सी ही जो है वो ज़मीन तक पहुँचती है और हमारी लाइफ उसी की वजह से ज़मीन पर पॉसिबल है, ठीक है। तो हम जो है अगर उस एनर्जी को किसी बेटर वे में इस्तेमाल कर सकें, ठीक है, तो हमारे ये सारे एनर्जी के इशू रिजॉल्व हो सकते हैं। अब यहाँ पे अगर आप देखो तो मैस हम सिर्फ अगर वन के जी का भी लेते हैं तो three ten S to power eight का स्क्वायर है जो कि वन के साथ मल्टीप्लाई होगा, ठीक है। तो थ्री टेन एस पावर एट के स्क्वायर जितनी एनर्जी हमें यहाँ पे मिल रही है just by the mass of only one K G, ठीक है। सो हम बहुत ज़्यादा अमाउंट में ये एनर्जी गेन कर सकते हैं। ये इसकी छोटी सी एग्जांपल हम इस तरह से भी ले सकते हैं। अभी जैसे हमने कहा कि यूरेनियम था, ठीक है, तो क्या जो छोटे-छोटे न्यूक्लियाई बने थे उनका सम करें मैस का और यूरेनियम अकेले के मैस को देखें तो क्या वो दोनों बराबर होंगे? नहीं, कुछ ना कुछ तो मैस में कमी आई होगी। तो वो मैस में जो कमी हुई है वो मैस कहाँ गया? तो सिंपल वर्ड्स में हम ये कहते हैं कि उसी के बराबर हमें क्या मिल गई है, एनर्जी। सो मैस किस में चेंज हो गया, एनर्जी में। इस तरह से एनर्जी किस में चेंज हो सकती है, मैस में, ठीक है। यानी ये रिलेशन हमें, अ, आइंस्टाइन ने दिया था।
तो सिंपली uh, अगर हम बात करते हैं तो जैसे हम खुराक लेते हैं, ठीक है, फूड एक मैस है ना जो हम इनटेक कर रहे हैं, तो वो क्या है, वो भी हमें एनर्जी प्रोवाइड करता है। सिंपल हम कोयले की बात करें, जैसे फॉसल फ्यूल्स में हमने कोल वगैरह की बर्निंग का देखा, तो अगर हम कोयले को जलाते हैं तो किसमें कन्वर्ट हो जाते हैं, ऐश बन जाती है, राख बन जाती है, ठीक है, तो साथ में हीट एनर्जी भी मिलती है। तो वो जो मैस में उसके कमी हुई भी होती है उसी के मुताबिक उसी की मिकदार में हमें क्या मिल जाती है, रिलेटेबल एनर्जी मिल जाती है, ठीक है। So E equals to M C square ये इक्वेशन है। आपने इसको प्रिपेयर कैसे करना है, इसकी आपको स्टेटमेंट पता हो, उसके बाद इक्वेशन पता हो, और इक्वेशन सी में आपको पता हो कि इक्वेशन में कि ये सी क्या है, स्पीड ऑफ लाइट, उसका वैल्यू यूनिट, ठीक है। और ये जो इन्होंने एक्सप्लेन किया हुआ है कि हमारे nuclear reaction like fission and fusion, वो भी इसी इक्वेशन पे बेस करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट आ जाता है इलेक्ट्रिसिटी फ्रॉम फॉसिल फ्यूल्स। हमने जो अभी <clears throat> sources पढ़े एनर्जी के, उसमें हमने देखा कि हम इलेक्ट्रिसिटी जनरेट कर सकते हैं, बहुत से सोर्सेज हैं, जैसे बायोमास से की, विंड एनर्जी से, वाटर एनर्जी से, ठीक है, एनर्जी फ्रॉम the सन, तो वो सोलर पैनल के थ्रू। इसी तरह से फॉसल फ्यूल से हम इलेक्ट्रिसिटी गेन कर सकते हैं, ठीक है। फॉसल फ्यूल्स क्या हैं, are the basically compounds of hydrogen and carbon. Hydrogen और कार्बन के कंपाउंड है, उनको जलाया जाता है और बर्निंग से हमारे पास इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस हो सकती है। अब ये प्रोसेस कैसे होता है, किस किस तरह से एनर्जी कन्वर्ट होती है, ये आपको एक फ्लो डायग्राम दिखाई हुई है इन्होंने। सबसे पहले चूँकि ये हाइड्रोकार्बन्स केमिकल कंपाउंड्स हैं, तो सबसे पहले इनकी जो एनर्जी होगी वो कौन सी एनर्जी है स्टोर्ड इनमें, केमिकल एनर्जी। अब हीट दी जा रही है, ठीक है, बर्न किया जा रहा है तो हीटिंग का प्रोसेस हो रहा है जिससे स्टीम बन रही है उस बॉयलर में, ठीक है। तो स्टीम क्या है, स्टीम क्या रखती है, पोटेंशियल एनर्जी। पोटेंशियल एनर्जी जो स्टीम की है वो क्या करेगी, हमारी टरबाइन को टर्न अप करने के लिए इस्तेमाल होगी। तो टरबाइन टर्न हो रही है, मूव कर रही है, तो वो उसकी कौन सी एनर्जी है, मैकेनिकल, रोटेशनल मैकेनिकल एनर्जी, ठीक है। टरबाइन के साथ आगे हमने क्या कनेक्ट किया हुआ है, जनरेटर। टरबाइन की काइनेटिक एनर्जी जनरेटर को मिल रही है, जो कि जनरेटर आगे उसको किस में कन्वर्ट कर देगा, इनटू इलेक्ट्रिकल एनर्जी, ठीक है। तो एज एन आउटपुट हमें कौन सी एनर्जी मिलेगी, इलेक्ट्रिकल। इनपुट पे हमने कौन सी दी, केमिकल। बीच में इस तरह से हमारे पास एनर्जी की कन्वर्जन हुई है, ठीक है। तो जनरेटर की डेफिनेशन भी यही होती है कि जनरेटर क्या करता है, हमें इलेक्ट्रिकल एनर्जी प्रोवाइड करता है, ठीक है, जबकि हम उसको कौन सी एनर्जी देते हैं, मैकेनिकल एनर्जी। जैसे यहाँ पर हमने टरबाइन की मैकेनिकल एनर्जी थी तो वो हमने यूज़ किया उस जनरेटर को रन करने के लिए, और जनरेटर ने हमें क्या दी अल्टीमेटली, इलेक्ट्रिकल एनर्जी। जब हम एनर्जी कन्वर्जन की बात करते हैं तो इनपुट से डायरेक्ट आउटपुट एनर्जी नहीं हमें मिल जाती, प्रोसेस के दौरान भी बहुत सी एनर्जी कन्वर्जन हो रही होती हैं, या वैसे एक ही एनर्जी डिफरेंट हमें आगे से एनर्जीज दे रही होती है, ठीक है। जिसके इसके साथ आप लोग ये देखोगे Flow diagram of an energy converter तो ये आपको पता चलेगा, ये तीन डिफरेंट हमें एनर्जी डायग्राम दिखाई हुई है कि किस तरह से एनर्जी की कन्वर्जन होती है। ये टॉपिक अभी हम स्किप कर रहे हैं, ठीक है एनर्जी एंड एनवायरनमेंट छोटा सा ही है ये, बिल्कुल मतलब शॉर्ट क्वेश्चन बेस्ड है ये भी टॉपिक लेकिन ये बाद में करेंगे, ये थोड़ा उससे रिलेट करता है तो इसको पहले कर लेते हैं। इसमें क्या कि किस तरह से हम इनपुट एनर्जी देते हैं और किस तरह से वो आउटपुट एनर्जी में कन्वर्ट होती है और आउटपुट एनर्जी कौन कौन सी हैं जो आगे से हमें मिल रही होती हैं। जैसे सिंपल अगर हम एक इलेक्ट्रिक लैंप की बात करें, ठीक है तो उसमें क्या है? इलेक्ट्रिक लैंप को हम क्या कर रहे हैं? इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइड कर रहे हैं ना तो हमने उसको कौन सी एनर्जी दी? इलेक्ट्रिकल एनर्जी और हमें वो क्या दे रहा है? लाइट दे रहा है। साथ में हम उसको टच करें तो वो हमें हीट भी प्रोवाइड कर रहा होता है, ठीक है? ऑब्वियसली मतलब लिटिल बिट है, लेकिन हम उसको टच करें तो हीट अप हुआ हुआ होता है वो, ठीक है? तो वो कौन सी एनर्जी होती है? हीट एनर्जी लेकिन यही अगर हम एनर्जी सेवर में देखें, ठीक है? तो वो इससे थोड़ा बेटर होता है इस एफिशिएंसी के लिहाज से कि उसमें हमें हीट एनर्जी नहीं मिल रही होती। जैसे सिंपल टंगस्टन फिलामेंट बल्ब होते हैं येलो लाइट बल्ब तो वो जल्दी हीट अप हो जाते हैं। और हम उसको कंपेयर करें वाइट लाइट की एनर्जी सेवर के साथ, ठीक है? सो उसमें हमें लाइट एनर्जी बेसिक मिल रही होती है। इसी तरह से थर्ड है vehicle running with a constant speed on a level road. Level road है मतलब एक स्मूथ स्पीड के साथ वो वहाँ पर जा रहा है, कांस्टेंट स्पीड के साथ कोई भी व्हीकल मूव कर रहा है, फॉर एग्जांपल कार है, ठीक है? तो आप उसमें क्या है, फ्यूल की बर्निंग हो रही है तो केमिकल एनर्जी है, ठीक है? अब वो केमिकल एनर्जी क्या कर रही है, हीट तो बनेगी ही फॉर श्योर, ठीक है, लेकिन उसके उस हीट के साथ साथ क्या हो रहा है, क्या कर रही है वो काइनेटिक एनर्जी, हरकत की जो मोशन की एनर्जी है वो भी हमें मिल रही है, व्हीकल हमारा मूव कर रहा है, ठीक है। लेकिन उसके साथ ही साथ क्या होता है, हीट और नॉइज़ ये जो है वो मतलब इन इस फॉर्म में एनर्जी हमारी वेस्ट भी होती है, ठीक है। और ये काइनेटिक एनर्जी हम कहाँ यूज़ कर रहे हैं, हरकत की ये जो एनर्जी है मोशन की कहाँ इस्तेमाल हो रही है हमारे व्हीकल को मूव कराने में, तो वो क्या है, वो वर्क डन हो रहा है उसके ऊपर, ठीक है। तो इस तरह ये बेसिक एनर्जी थी जिससे हमें आगे से ये एनर्जीज मिली। इसी तरह से पावर स्टेशन, जैसे सिंपल अगर हम हाइड्रो पावर प्लांट की ही बात कर लें कि वहाँ हमने पानी से किस तरह से हम इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइड जनरेट कर रहे हैं, तो डैम में सबसे पहले पानी स्टोर है तो उसकी कौन सी एनर्जी है, पोटेंशियल, ठीक है। अब पोटेंशियल एनर्जी है तो क्या होता है कि जब वो टरबाइन के ऊपर हम फॉल कराते हैं उस वाटर को, तो वो क्या करता है, उसको मूव कराता है, तो वो काइनेटिक एनर्जी बन जाती है। वो काइनेटिक एनर्जी क्या कर रही है, यानी वो काइनेटिक एनर्जी किसको मूव करा रही है, किस पर वर्क डन हो रहा है, उस टरबाइन पे, ठीक है, जिससे वो टरबाइन रन करी। हीट और साउंड तो आपको आने ही हैं, ठीक है, इस तरह से थोड़ी बहुत एनर्जी वेस्ट भी होती है। अभी जो वर्क डन हुआ था उस टरबाइन को रन करने के लिए, तो टरबाइन जो रन कर रही थी उसके साथ जनरेटर कनेक्टेड था, तो वही एनर्जी किस में कन्वर्ट हो गई, इलेक्ट्रिकल एनर्जी में, जो पीछे भी अभी हमने एग्जांपल देखी है, ठीक है। तो इस तरह से हमारे पास इनपुट से आउटपुट एनर्जी आती हैं डिफरेंट फॉर्म्स में कन्वर्ट होते हुए। ये सारे टॉपिक जो आज हमने कवर किए हैं ये सारे शॉर्ट के तौर पर हैं, इनको आपने प्रिपेयर कर लेना है। कोई क्वेश्चन कोई प्रॉब्लम हो तो लाजमी पूछा करें।
बाकी जो टॉपिक हमने स्किप किया वो इंशाल्लाह कल डिस्कस करेंगे एफिशिएंसी के टॉपिक के साथ। Thank you, अल्लाह हाफिज़।